मैं दो तीन चीजें आपको एकदम क्लियर करता हूं बेटा। देखो, हम मान सकते हैं कि हम थोड़ा सा सिलेबस में डिले हैं, लेकिन we are not delivering any sub standard content. आप सोचो खुद से इस बात को, क्या हम कोई ऐसा कंटेंट डिलीवर कर रहे हैं जो सब स्टैंडर्ड हो? क्या हम जल्दी करा, क्योंकि देखो आप इस चीज को आप समझो ध्यान से, हमारे नेक्स्ट बैचेस रेडी हैं। हमें तो ये होना चाहिए था, हमें जल्दी होनी चाहिए थी कराने की, क्योंकि जब हम यहाँ से फ्री होंगे तभी तो नेक्स्ट बैचेस में पढ़ाएंगे। आप सोचो खुद से, हम क्यों आपको मतलब सारा चीज प्रॉपर पढ़ाने चाह रहे हैं, क्योंकि आप लोग रिजल्ट हो बेटा, आप नहीं समझ रहे हो इस बात को। हम समझते हैं कि जल्दबाजी से ज्यादा थोड़ी सी देर हो लेकिन वो हो जाए अच्छे से, क्योंकि अगर ये सब स्टैंडर्ड रह गया तो आपको कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। बायो हो गया या फिजिक्स हो गया, आपको कॉन्फिडेंस भी तो आना चाहिए टॉपिक पे कि मेरे को हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस आए। तो हम इस चीज को बिल्कुल बिलीव करते हैं कि हमारा जो डिलीवरी होनी चाहिए, हमारा जो कंटेंट होना चाहिए, वो एकदम ऐसे लेवल का हो जो आपके लिए अच्छा हो। मतलब ऐसा ना हो कि आप कहो कि यार हमें वहां भी नहीं पढ़ाया था, आपने भी नहीं पढ़ाया। हम ऐसा नहीं कर रहे हैं कि आपको कोई बिलो मतलब स्टैंडर्ड या जो आपको नहीं काम का है वैसा कोई कंटेंट डिलीवर करे, वो वो बेटा नहीं करेंगे। क्लियर? आप इस चीज को समझो। आप अगर ध्यान से सोचोगे कि वाई मतलब मैक्सिमम कोचिंग में आखिरी में सिलेबस को जल्दी जल्दी से करा देते हैं, रीजन ये है कि उनके अगले बैचेस रेडी हो रहे होते हैं। अगले बैचेस रेडी होने के लिए टीचर को फ्री होना होता है। तो क्या हमें नहीं पढ़ाने अगले बैचेस? क्या हमें फ्री नहीं होना? या हमें मजा ही आ रहा है डेली पांच बैच पढ़ा के, तीन बैच पढ़ा के या दो बैच पढ़ा के? तो आप खुद से देखो, आप सोचो इन चीजों को ध्यान से। हम आपको जो कंटेंट, अब इसी टॉपिक को दोबारा बताने का क्या पर्पस है? आपके अंदर दिमाग में एवोल्यूशन को लेके बहुत डर रहता है बच्चों का, कि उन्हें कई बार ऐसे रहता है यार ये आएगा नहीं आएगा, क्वेश्चन आएगा तो मैं ए मार्क करूं बी मार्क करूं। नहीं करना ना आपको, आपको कॉन्फिडेंस चाहिए इस टॉपिक में और पूरा प्रॉपर समझ आना चाहिए। तो उसके लिए मत परेशान हो, क्योंकि एग्जाम कब होता है ये अभी आपके हाथ में भी नहीं है ना। तो उन चीजों को अपने हाथ में रखो, आप प्रॉपर एकदम प्रॉपर तरीके से सारी चीजें पढ़ो। घबराने का कोई पर्पस नहीं है यहाँ पे कि ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा। आपको बहुत ज्यादा बेटा तभी तो रिवाइज करोगे बहुत बहुत ज्यादा, जब आपने पढ़ा ही नहीं हुआ कुछ भी, फिर आप चाहे दस बार रिवाइज करो कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आप अच्छे से नहीं पढ़ोगे तो दस रिवीजन का भी कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है। ठीक है, क्लियर? तो जो मेन कंटेंट जब पढ़ते हो उसको टाइम देके एनसीईआरटी पढ़ के सारा अच्छे से करना। क्लियर है? ठीक।